वाल्मीकि टाइगर रिजर्व में पंद्रह दिन बाद भी आदमखोर बाघ वन विभाग की पकड़ से दूर है। बाघ को पकड़ने के लिए चार हाथियों पर बैठकर टीम जंगल के अंदर उतर चुकी है। एक भैंस को पेड़ से बांधा गया है। बाघ का इंतजार किया जा रहा है कि वो शिकार करने आए और उसे पकड़ा जाए। एक्सपर्ट ट्रैंकुलाइज शूटर की टीम पेड़ पर मचान बनाकर बैठी हुई है।
बाघ लपक रहा है, खाली अपना हाथ फैला दे और लगे कि और बड़ी चीज़ हो गई तो बाघ मुड़ के घूम भाग जाएगा, जो कि मतलब बाघ आदतन हमला नहीं करता है। हाँ तो इसलिए शर्मीला है स्वभाव से, उसका आदमी पर हमला करना उसका इनहेरेंट नेचर नहीं है। तो इसलिए ये दुख की बात है कि दो हमले हो गए और हम लोग को भी बड़ा दुख है कि ऐसा, ऐसी स्थिति उत्पन्न हुई, आगे न हो, इसके लिए अब ये मजबूरी है कि बस सज़ा बाघ को देनी होगी।
बाघ के आते ही उसे ट्रैंकुलाइज किया जाएगा। ये बाघ नौ महीने में छह लोगों को शिकार बना चुका है। इसमें से पांच लोगों की मौत हो चुकी है। इस बार बाघ को पकड़ने के लिए चार हाथियों को लाया गया है।
को मारा जा चुका है। उसके बावजूद भी फॉरेस्ट के द्वारा अभी तक मुझे ऐसा प्रतीत हो रहा है कि अभी तक कोई कार्रवाई नहीं की गई। आज कुल मिला के मैं देख रहा हूँ ऐसे तेरह तारीख से लेके आज आपका आठ दस दिन से ऊपर हो गया, लेकिन अभी तक फॉरेस्ट द्वारा कोई कार्रवाई नहीं की जा रही है, ना ही उनके द्वारा बाघ को पकड़ा जा रहा है। बार बार बाघ की ये घटना हो रही है। एक दिन तेरह तारीख को फॉरेस्ट वालों से मीटिंग हुई थी हुई थी जितने लोगों को मुआवजा देना पहले आप मुआवजा दे दीजिए और एक नौकरी दे दीजिए। फॉरेस्ट वाले ने तो ये कर दिया।
बाघ बार बार अपना ठिकाना बदल रहा है। इसे लेकर स्थानीय स्तर पर पिछले सात दिनों से रेस्क्यू अभियान तेज किया गया था। हालांकि अब तक बाघ का रेस्क्यू नहीं हो सका है। अब पटना से एक्सपर्ट्स की टीम वाल्मीकि टाइगर रिजर्व में पहुंची है। आज एक बार फिर बाघ को पकड़ने के लिए प्रयास किए जा रहे हैं। बाघ को किसी भी तरह का नुकसान ना पहुंचे से लेकर हर स्तर पर तैयारी की गई है। टीम में chief wild life warden PK Gupta के नेतृत्व में वेटनरी चिकित्सक Samarendra Kumar, tranquillise expert shooter Shafat Ali और इकोलाइज डायरेक्टर सुरेंद्र सिंह शामिल है। टाइगर को जल्द से जल्द रेस्क्यू कर लिया जाए, इसके लिए टीम में ट्रैंक्विलाइज एक्सपर्ट शफात अली को शामिल किया गया है। शफात अली कठिन परिस्थिति में अब तक वन्यजीवों को ट्रैंक्विलाइज करते आए हैं। वो छोटे जानवरों से लेकर बड़े खतरनाक जानवरों तक को ट्रैंक्विलाइज कर चुके हैं। इनके साथ ही पटना चिड़ियाघर के बाघ एक्सपर्ट्स भी शामिल है। बाघ को सामने लाने के लिए जंगल के किनारे एक छोटा भैंसा बकरी रखा गया है ताकि बाघ किसी तरह खाने के लालच में पहुंचे। हालांकि कल शाम छह बजे तक बाघ बाहर नहीं आया था। भागो भागो बाघ को होश आ रहा है। बघा में सामने था आदमखोर, ट्रैंक्विलाइज किया। 40 मिनट तक ढूंढा, पाँच मिनट बाद होश आने वाला था।
बघा के आसपास के गाँव में पिछले नौ महीने से आदमखोर बाघ की दहशत है। नौ महीने में छह लोगों को शिकार बना चुका है। इनमें से पाँच की मौत भी हो चुकी है। बुधवार को इस आदमखोर को पकड़ने के लिए वन विभाग ने पूरी फौज मैदान में उतार दी। साठ फॉरेस्ट गार्ड, पाँच वैन, चार बड़े जाल, दो ट्रैंक्यूलाइज गन, दो ट्रैक्टर, चालीस सीसीटीवी और एक ड्रोन की मदद ली गई। टीम बाघ के करीब भी पहुँच गई। फॉरेस्ट गार्ड ने उसे ट्रैंक्यूलाइज गन से शूट भी कर दिया, लेकिन वो वहाँ से भाग निकला। टीम भी उसका पीछा करने लगी ताकि वो जैसे ही बेहोश हो उसको रेस्क्यू किया जा सके। टीम जंगल में बाघ को 40 मिनट तक ढूंढती रही, लेकिन वो नहीं मिला। पाँच मिनट के बाद बाघ को होश आने वाला था। फॉरेस्ट अधिकारियों ने आवाज़ लगाई कि ट्रैंक्यूलाइज गन से सिर्फ 45 मिनट तक बेहोश रहता है, भागो, वो कभी भी होश में आ जाएगा।